नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं News Views. आज हम लोग बात करने वाले हैं, हाईकोर्ट ने, इलाहाबाद हाईकोर्ट ने एक महत्वपूर्ण टिप्पणी की है कि भारत में जो गाय को काटने को आजकल बढ़ावा दिया जा रहा है, बहुत सारे लोग उसको जस्टिफाई कर रहे हैं, तो हाईकोर्ट ने बोला है कि गाय राष्ट्रीय पशु है, उसे राष्ट्रीय पशु घोषित किया जाना चाहिए। इसी टॉपिक पे बात करने के लिए हमारे साथ नयन जी पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं, उनसे बात करते हैं कि वो क्या इस पे विचार रखते हैं। नयन जी, हाईकोर्ट ने जो ये टिप्पणी की है कि गाय को राष्ट्रीय पशु घोषित कर दिया जाए, वो देश की संस्कृति की पहचान है, मुस्लिम शासकों ने रोक लगाई, तो इस पे आपके क्या विचार हैं?
देखिए, मैसूर के उस समय के नवाब अली जी, जिन्हें हम हैदर अली के नाम से जानते हैं, उन्होंने उस समय पूरी स्पष्टता से गौ वंशज पे और गौ विनाशक पे रोक लगा दी थी। इसका सीधा सीधा अर्थ ये है कि गौ वनाशक जिसे मुस्लिम तबके से जोड़ा जा रहा है, वह भी नहीं मानते हैं। तो क्या हम माने कि मुस्लिम तबके, जब मुस्लिम नवाबों ने ही इस देश की संस्कृति का सम्मान किया है, तो क्यों कुछ कट्टरवादियों को इससे फैसले से दिक्कत है? मुझे बहुत स्पष्टता से ये बहुत अच्छा फैसला लगता है जो हाईकोर्ट ने टिप्पणी करी है। भारतीय जनता पार्टी ने, कांग्रेस ने भी इसका स्वागत किया है। हालाँकि समाजवादी पार्टी अपनी राजनीति फिर भी चौंधिया रही है और कुछ विशेष समुदाय के वोटों के लिए इस पर और ज़्यादा महत्वपूर्ण और और ज़्यादा स्पष्टता लीन हो रही है। लेकिन क्या विषय है उस पे आते हैं। देखिए, भारतीय जनता पार्टी और अन्य सारे राजनीतिक दलों ने इस प्रस्ताव का स्वागत किया है, लेकिन हम जिस तरीके से आए हैं उसी तरीके से अपने देश की संस्कृति का सम्मान भी करेंगे। सनातन धर्म इस देश की संस्कृति है, इससे आपको भी नहीं नकारना चाहिए। सनातन धर्म इस देश की आन है, इस देश की बान है, इस देश का शान है। वह भूत में भी था, वह भविष्य में भी है और वह वर्तमान में भी है। पास्ट, प्रेजेंट, फ्यूचर तीनों फॉर्म्स में वो प्रेजेंट है और प्रेजेंट रहेगा। और हमें सनातन धर्म का एक अभिन्न भाग है गौ माता, गरीबों को दूध पिलाने वाली। और हमारे कृष्ण भगवान में जिस तरीके से भगवत गीता में गौ माता को माता का दर्जा दिया गया, क्योंकि वो दूध पिला के उन, उनकी दूध से शक्ति मिलती थी और उनके दूध से पेट भरता था। तो जिस माता के पेट दूध से पेट भर सके और जिस माता जो हमारी संस्कृति की हो, भगवत गीता ने, पुराणों ने जिसे अपना वत्त माना हो, उसको हम नज़रअंदाज नहीं कर सकते। और हाई कोर्ट का ये फैसला कहीं ना कहीं सही है और हमें इसका स्वागत करना चाहिए। और हाई कोर्ट ने सही कहा है कि किसी भी विशेष समुदाय को इससे दिक्कत नहीं होनी चाहिए। ये देश का मुद्दा है और देश में रहना है तो देश की संस्कृति का सम्मान करना अति आवश्यक है और इसके लिए आप सनातन संस्कृति का अपमान नहीं कर सकते। गौ माता हमारी सनातन संस्कृति की माता है और उनका अपमान करके आप सनातन संस्कृति का अपमान करते हैं।
हाँ, एक सवाल यहाँ पे ये भी उठता है कि लोग कहते हैं कि मैं क्या खाऊं ये कोई और डिसाइड नहीं करेगा, मुझे खाने की आज़ादी होनी चाहिए। उन लोगों को क्या कहिएगा जो लोग ये कहते हैं कि मेरी मर्जी मैं क्या खाऊं, मुझे खाने की स्वतंत्रता होनी चाहिए, तो उन लोगों के लिए आप क्या मैसेज है आपका?
उन लोगों के लिए तो मेरा यही मैसेज है कि आप इस समय अफगानिस्तान में शरण ले सकते हैं, क्योंकि वहाँ पर तालिबान सबको खाने से मना नहीं करता। बस दो तीन रोज बम गिरेंगे और आपके बीवी बच्चे मारे जाएँगे। सोचिए, इस देश ने आपको सम्मान दिया है और उसकी संस्कृति की कद्र नहीं करते। हमने आपके मुंह पर प्रतिबंध नहीं लगाया है, इस देश की माता के सम्मान में प्रतिबंध लगाया है। और इन देश की माता का सम्मान अगर आप नहीं कर सकते तो आप काय के हिंदुस्तानी, काय के भारतीय हुए। असदुद्दीन Owaisi, अकबरुद्दीन Owaisi, महबूबा मुफ्ती, फारूक अब्दुल्ला और ना जाने कितने ही कट्टरपंथी मानसिकता के ये शासक हमें बताते हैं, हम बाबर के हिसाब से नहीं चलेंगे, हम हुमायूं के हिसाब से नहीं चलेंगे, हम अकबर के हिसाब से नहीं चलेंगे, हम राम भगवान के हिसाब से, गौ माता के हिसाब से चलेंगे। आपकी खाने की चॉइस को हम डिसाइड नहीं कर रहे हैं, आपके मुंह में ताला नहीं लगा रहे हैं, लेकिन एक बात बोल रहे हैं कि इस देश में रहते हैं, इस देश की थाली जो परोस रही है, अगर उसी को आप खाट के खा जाएंगे तो ये आपका अपमान नहीं होगा, ये देश का तिरस्कार होगा और देश का अपमान होगा।
Owaisi जी बोल रहे हैं कि जो बुजुर्ग गाय हो जाती हैं उसे काट के लोग खाते हैं, और ये बुजुर्ग गाय को काट के खा खाते हैं तो इसमें गलत क्या है? तो Owaisi जी से आप क्या कहना चाहेंगे?
पहली बात तो Owaisi जी तो बोलिए मत, क्योंकि वो एक कट्टरपंथी नेता है, सांसद है हैदराबाद से। लेकिन मुझे समझ नहीं आती कि A I M I M, all India Majlis Muslimeen, किस तरीके से इस देश का संचालन करती है। उसने अपने नए नए विधायकों को जन्म दे रहा है। महाराष्ट्र में अभी कुछ विधायक पनपे हैं, लेकिन इस देश का हिंदू समाज और इस देश का हर मुसलमान जो कट्टरता और आतंकवाद को नहीं मानता, वो ए I am I am को वोट कभी देता ही नहीं है। और आप यकीन मानिए, 2024 के लोकसभा चुनावों में और 2022, 2024 इतनी दूर क्यों जा रही हैं, 2022 के लोकसभा चुनावों में जिस तरीके से असदुद्दीन Owaisi ये सपने देख रहे हैं कि वो मात्र 100 सीटों में 403 सीटों के उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बन जाएंगे, ये सिर्फ उनके ख्वाब ही रह जाएगा। उत्तर प्रदेश की जनता उन्हें पूछेगी भी नहीं तो बहुत दूर की बात है। उत्तर प्रदेश की जनता उन्हें भाव नहीं देती, उनका तिरस्कार करती है। क्योंकि जो जिस पार्टी के नेता वारिस पठान, राष्ट्रीय प्रवक्ता ए I am I am, ये कहते हो कि हम 15 करोड़ तुम 100 करोड़, उनके भाई असदुद्दीन ओवै-, अकबरुद्दीन Owaisi ये कहते हो कि हम पच्चीस करोड़ तुम सौ करोड़। और भगवान राम की माता को, सोचिए भगवान राम की माता केकई को इतनी गंदी गालियाँ दी थी 2013 के, उन्होंने क्या कहते हैं चुनाव प्रचारों में, कोई ये देश नहीं भूल सकता कि देश की संस्कृति की, देश की जननी की माता को अगर कोई गालियाँ देता है तो हम उसका तिरस्कार नहीं करेंगे, उसे देश से बाहर पाकिस्तान फेंक देंगे और यही किया जाएगा। और ए I am I am के जो बुजुर्ग गाय की चीज़ें हैं ना, तो आप भी बुजुर्ग हो चुके हैं। इसका अर्थात ये नहीं है कि आपको राजनीति से बाहर फेंक दिया जाए। ये देश आपका सम्मान करता है। 2019 में लोकसभा चुनावों में आपको पूर्ण बहुमत से जिताया है, लेकिन इस देश का सम्मान कीजिए। हैदराबाद कॉन्स्टिट्यूएंसी से हैं, लाखों लोगों के साथ उनके पीठ से कंधा से मंदा मिलाकर हैदराबाद के लोगों की बात रख रहे हैं। कट्टरतावादी और आतंकवादी बात मत रखिए, वरना ये देश आपका तिरस्कार करेगा और आपके भाई को भी बाहर कर दिया जाएगा इस देश से। ये मेरा वादा है।
एक और सवाल यहाँ पे उठता है, बोलते हैं कि राहुल गांधी ने बोला है कि ये मतलब जो इंस्टीट्यूशन है इसमें आरएसएस के लोग घुसाए जा रहे हैं, यानी कोर्ट में आरएसएस के लोग घुसाए जा रहे हैं, पुलिस में आरएसएस के लोग घुसाए जा रहे हैं और देश का हिंदुईकरण किया जा रहा है। यानी कोर्ट के फैसला पे भी अब सवाल उठा रहे हैं कि वो जो जज फैसला देते हैं वो आरएसएस के अनुसार फैसला देते हैं। और Owaisi जी और सभी मुस्लिम नेता बोल रहे हैं कि इससे मुस्लिम समाज पे बेरोजगारी आएगा और मुस्लिम को बेरोजगार करके मारने के लिए आरएसएस ऐसा करवा रही है, तो इस पे क्या कहिएगा?
पहली बात तो मुस्लिम इससे बेरोजगार कैसे हो गए, ये तो हँसी का तथ्य है। अगर मुस्लिम गाय नहीं खाएँगे तो वह बेरोजगार कैसे हो जाएँगे? क्या गाय उन्हें रोजगार की क्षमता देती है? क्या गायें उन्हें रोजगार और इंटरव्यू को सप्लाई करती है? हँसी के तथ्य हैं। और ये आ, क्या कहते हैं, ये कह रहे हैं कि हम बेरोजगार हो जाएँगे, मुस्लिम समाज को नीचा दिखाने की कोशिश की जा रही है, आरएसएस की वो भरे पड़े हैं। अरे आरएसएस राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ इस देश का संघ है जो इस देश की संस्कृति की इज्जत करता है, उसके खिलाफ कोई भी शब्द कतई बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। संघ, विश्व हिंदू परिषद, बजरंग दल और आरएसएस यानी राष्ट्रीय सेवक संघ, पार्टी भारतीय जनता पार्टी, ये चार चीजें इस देश को चाहिए 2050 तक। फिर ये देश अमेरिका या लंदन से कम ना बन जाए ना तो मेरा नाम भी बदल दीजिएगा। और बात रही इस देश में प्रचार ऑन करने की, तो ये बात पूरी तरह से पूर्णतः स्पष्ट है कि जिस तरीके से ये देश की संस्कृति का अपमान कर रहे हैं और ये कह रहे हैं कि मुस्लिम समाज को नीचा दिखाने की कोशिश हो रही है, ये बार-बार भूल जाते हैं कि इस देश का राष्ट्रपति डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जी भी मुस्लिम थे और इस देश के पूर्व विदेश मंत्री जो कांग्रेस के समय में थे सलमान खुर्शीद जी, वो भी मुस्लिम थे। और निगत अब्बास दिल्ली से, दिल्ली भाजपा प्रवक्ता, और मेरी बड़ी बहन वो भी भारतीय जनता पार्टी की प्रवक्ता हैं और मुसलमान है और कट्टर हिंदू मुसलमान कट्टर क्या कहते हैं इस देश की संस्कृति सनातनी धर्म की बहुत अच्छी रक्षक हैं। शहनवाज हुसैन बीजेपी के राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं। मोहसिन रजा उत्तर प्रदेश में यूपी कैबिनेट में मंत्री हैं।
Minority minister Mukhtar Abbas Naqvi. List गिनाने पे आऊँगा तो सैकड़ों नाम निकल जाएँगे। भारतीय जनता पार्टी ने कभी मुसलमानों को नीचा नहीं दिखाया, ना कभी दिखाएगी। और भारतीय जनता पार्टी मुसलमानों को इस देश का समझती है। मुसलमानों के नाम पर तुष्टिकरण की राजनीति आपने खेली, उनके वोट पाए, फिर उन्हें साइड में धकेल के क्या कहते हैं, बाहर फेंक दिया। भारतीय जनता पार्टी ऐसा नहीं करती। और दूसरी बात रही आरएसएस की, तो बाबरी मस्जिद में जो आपको पाँच एकड़ ज़मीन दी गई थी, अगर वे जज आरएसएस के होते तो क्या बाबरी मस्जिद की पाँच एकड़ ज़मीन आपको मिलती? बाबरी नया मस्जिद निर्माण की पाँच एकड़ की ज़मीन आपको मिलती? मेरा पूरा स्पष्ट सवाल है, अगर वह आरएसएस के होते तो क्या वह ज़मीन आपको मिलती या नहीं? मुझे बता दीजिएगा, फिर मैं भी मान जाऊँगा कि वो जज आरएसएस के थे या नहीं। और पूर्णतः स्पष्ट फैसला है, हाई कोर्ट ने रोक नहीं लगाई है मुसलमानों के गौमीट खाने पर, और ना ऐसा कोई क्या कहते हैं कर सकता है, राष्ट्रीय पशु कर सकते हैं, लेकिन यह देश की संस्कृति का मुद्दा है, इस पर ऐसी पाखंडित घोर टिप्पणियाँ ना करें।
अच्छा आखिरी सवाल यह है 2022 का चुनाव भी आ रहा है, विपक्षी पार्टी का कहना है कि भाजपा के पास कोई मुद्दा नहीं है, चुनाव से पहले हिंदू मुस्लिम के वो तमाम मुद्दे बुनाना चाहेगी।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी के पास बहुत मुद्दे हैं। राम मंदिर भारतीय जनता पार्टी ने बनवाया है, सीए एनआरसी सीए भारतीय जनता पार्टी लागू कर रही, लागू कर चुकी है। जन क्या कहते हैं, जनसंख्या नियंत्रण कानून यूपी कैबिनेट में लागू होने वाला है। और तो और यूपी में चार लाख सरकारी नौकरियाँ मात्र साढ़े चार साल में दी जा चुकी हैं। बीस प्रतिशत GDP growth rate Bharatiya Janata party ने इस देश को दिया है। और जिस तरीके से पहली तिमाही जो अभी गई है तिमाही दो महीने की, उसमें और भारतीय जनता पार्टी ने इस देश को बहुत सारी चीजें दी हैं और आगे भी देती रहेगी। तो आप ऐसे सवाल ना करें और ना किसी से कराएँ। और दूसरी बात, भारतीय जनता पार्टी ने इतने रोजगार पैदा किए हैं चाहे शक्ति कितने और नहीं किए होंगे। यूपी में भारतीय जनता पार्टी ने नौ मेडिकल कॉलेजेस का निर्माण करवाया है और रोजाना बत्तीस किलोमीटर की रफ्तार से नेशनल हाईवेज का निर्माण हो रहा है, जो अपने आप में एक विश्व रिकॉर्ड है। वैक्सीनेशन जिसपे ये इतना ज्यादा बोलते थे, उसमें इनका मुँह बंद हो गया है। एक दशमलव तीन करोड़, एक दशमलव चार करोड़, जिस न्यूजीलैंड का ये एग्जाम्पल देते थे, हम दो दो तीन तीन न्यूजीलैंड की जनसंख्या को एक दिन में वैक्सीनेट कर रहे हैं। ये है नए भारत की जनसंख्या शक्ति, नरेंद्र मोदी जी और तीन करोड़ मेडिकल स्टाफ के नेतृत्व में।